मोत को छोड़ कर आपके सरीर की हर बीमारी का इलाज है, लेकिन 99% लोग नहीं जानते इसका सही परियोग, नमस्कार दोस्तों, दोस्तों आज की इस वडियो में मैं आपको एक ऐसी चमतकारी ओस्ती के बारे में बताऊंगा, दोस्तों जिसके सही परियोग की विदी 99% लोग नहीं जानते, लेकिन दोस्तों ये चीज आपके सरीर की हर बीमारी का इलाज है, चाहे वो छोटी से छोटी बीमारी हो, या फिर बड़ी से बड़ी बीमारी, और दोस्तों अयुरोवेद में इसके लिए एक बात बहुत अधिक परचलित है, कि ये मोत को छोड़कर आपके स पर्योग करके आप अपने सरीर की बहुत सारी बीमारियों का इलाज कर सकते हैं, कलोंजी को अयुरोवेद में एक वर्दान की तरह देखा जाता है, जो आपके सरीर के लिए एक वर्दान की तरह कान करते हैं, आपके सरीर को बीमारियों से बचाने के लिए, आपके पूरे स लेकिन दोस्तों ये बात आप जानते ही होंगे कि कलुंजी की तासीर गरम होती हैं। इसलिए आपको इन गर्मियों में कलोंजी या मेथी दाना जैसे इन गरम चीज़ों का सेवन अकेले नहीं करना चाहिए क्योंकि इसन की तासीर गरम होती है और इससे आपको फाइदे मिलने की बजाए उल्टे नुकसान दिखाई देंगे। इसलिए हम आज की इस वडियो में इसके सही प्रयोग की विदी बताएंगे कि आपने इसे कलोंजी का प्रयोग करना किस चीज़ के साथ है जिसके साथ प्रयोग करने से इसकी तासीर नौरमल हो जाएगी और ये आपके वात पित और कप जैसे दोसों को भी सांत करने का काम करे और हमारे सरीर में मैकसिमम जो भी बीमारिया होती है दोस्तों वो वात पित और कप के इंबैलेंस के कान ही होती है और ये कलोंजी उस चीज़ के साथ मिलकर आपकी इस समस्या का भी समाधान करेगी और इसके साथ में आपके सरीर की सभी बीमारियों का इलाज करेगी दोस्त कि ये हमने रख दी अब दोस्तों आपने इसकी तासीर को बैलन्स करने के लिए इसकी साथ में जो चीज लेनी है वो लेनी है दोस्तों आदा चमच ही सौंफ सौंफ के सेवन से इसकी तासीर नोर्मल हो जाएगी जिससे कि आपको किसी भी तरह का कोई नुकसान नहीं होगा और उल्टे इसके फाइदे बढ़ जाएंगे आपने आदा चमच सौंफ दी इसके साथ ही रात भर के लिए विखो कर रखी रहने देनी है और सुबह आपने इसको उबाल लेना है और उबाल कर इसका सुबह खाली बेट सेवन करना है आप चाहें तो इसके बीजों के साथ भी इसको पी सकते हैं या बीजों के बिना भी इसको पी सकते हैं चान कर और दोस्तो यदि आप 15 दिन इसका सेवन कर लेंगे तो 15 दिन में आपका मोटापा आपके पेट के चरबी छूमंतर की इतना है गायब हो जाएगी दोस्तों यदि आपके सरीर में खून गाड़ा है, खून गाड़ा होने से ब्लोकेज की समस्या होती हैं, तो ये आपकी उस समस्या का भी समाधान करेगी, खून को पतला करने का काम करेगी, खून को साफ करने का काम करेगी, खून के पतला होने से आपकी कोलोस्टोल की समस्या दूर हो जाएगी, बुरे कोलोस्टोल की समस्या दूर हो जाएगी, दोस्तो इस कलुंजी और सौंप का सेवन करने से, आपकी डाइबटीज भी कंट्रोल में बने रहेगी, आपका सुगर लेवल हमेशा कंट्रोल में बना रहेगा, आप इस बीमारी के कॉंपलिकेसन से भी बचे रहेंगे, इसके साथ हमें आप जो डाइबटीज की दवा है वो लेते रहें, दोस्तो ये कलुंजी और सौंप का सेवन करने से, आपका जो लीवर है, वो भी सही रहेगा, लीवर आपका प्रोपर रूप से वर्क करेगा, और जब आपके सरीर का इंजन यानि लीवर प्रोपर रूप से वर्क करेगा, तब आपकी इम्यून पावर हाई रहेगी और आपका सरीर हमेशा नेरोगी बना रहेगा, ये आपके पूरे सरीर में बलड सर्कुलेशन प्रोपर बना कर रखती है हाई बीपी को कंट्रोल करती है आपको पेट के रोगों से बचा कर रखती है कबच गैस एस्टिटी जैसी बेमारियों का समाधान रखती है आपकी आँखों की रोशनी को भी बढ़ाती है तो दोस्तो देखा इस कलुंजी के साथ सोंप को यदि मिला दे जाए तो कितने सारे फाइदे है तो दोस्तो देख इस बात की है आप भी इस नुस्खे को आज ही अपने घर पर बनाए और इस नुस्खे का प्रियोख करें और अपनी सरीर को निरोगी बना दे अपने सरीर की बहुत सारी बेमारियों से बचे रहें तो दोस्तों यह थी हमारी वडियो यदि आपको हमारी वडियो अच्छे लगे तो प्लिज लाइक और शेयर जरूर कीजिए इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का इकोन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सबी आने वाली वडियो की नोटिपकेशन आते रहे धन्यवा दोस्तों